नमस्कार दोस्तों मैं हूँ निकंज पारिक और आप देख रहे हैं आपका चैनल इंटीरियर दोस्त तो हम जब मकान बनाते हैं या रिनोवेशन कनाते हैं तो जो फ्लोरिंग है वो एक बहुत इंपोर्डन टॉपिक होती है और उसमें ज्यादा तर केस में हमारे पास दो ही आप्शन होते हैं या तो हम कोई पथर लगाएं स्टोन की फ्लोरिंग जैसे मार्बल वगरह होगा इटैले मार्बल, मार्बल गिरनैट या फिर लगाएं टाइल्स इसमें विट्रिफाइड टाइल्स मेजरली लगाई जाती है तो दो ही आप्सन में से एक तीसरा आप्सन और है उसके बारे में बात कर रहे हैं उस प्रोड़क्ट का नाम है S.P.C. फ्लोरिंग इस चीज़ को हम ऐसे बात कर सकते हैं जो फ्लोरिंग इंडस्टी है या जो फ्लोरिंग के जो आप्सन है उसमें एक नए प्रोड़क्ट ने दस तक दे दी है और उसका नाम है S.P.C. फ्लोरिंग का फुल फॉर्म हो गया स्टोन प्लास्टिक कॉम्पोजिट पथर का चूरा प्लास्टिक को ब्लेंड करके एक फ्लोरिंग का टेक्ट्ट बनाया जाता है और उसके उपर ये सुन्दर-सुन्दर डिजाइन्स प्रिंट की जाती है ये जैसे ग्रे कलर हो गया और भी काफी सारे कलर हैं इसमें मेरे सामने ये जो प्रोड़क्ट रखे हुए है ये है स्मार्ट बिल्ड कंपनी के भारतवर्स के लिए जरूर नया है तो ये जो प्रोड़क्ट बनाती है जो कंपनी उस कंपनी का जो ओरिजनल नाम है वो है SCG Group और ये जो कंपनी है ये थाइलेंड की कंपनी है मजेदार बात ये है कि ये कंपनी थाइलेंड में 106 साल पुरानी है और इस कंपनी की स्थापना उस समय के जो थाइलेंड के राजा थे रामा 6 उनके आदेश के अनुसार सिमेंट बनाने के लिए की गई थी और आज की तारिक में ऐसी जानकारी के लिए बता रहा हूँ मुझे बहुत अच्छा लगा सुनके कि थाइलेंड के राजा का नाम उस समय रामा 6 था और आज के जो महराज है थाइलेंड के उनको रामा 10 के नाम से बुलाया जाता है तो रामा 6 से रामा 10 तक की सफर में थाइलेंड का यह जो प्रोड़क्ट है यह भारत परस में आई है कोई भी कम्पनी अगर 106 साल तक चल गई है इसका मतलब वो एक जिम्मेदार कम्पनी है और वो अपने प्रोड़क्ट को तरीके से ढंग से अच्छी तरीके से बनाती है ऐसा हम मान सकते हैं अब बात करते हैं कि जैसे सपोज मान लीजे आपके यहां पर कोई रिनोवेशन होना है आपका एक मकान है और उसमें आप चाह रहे हैं कि आपकी फ्लोरिंग चेंज करनी है तो आपके पास option यह है कि आप पूरी फ्लोरिंग उतार के दوبारा से नई फ्लोरिंग या टाइल की लगाएं दूसरा option यह है कि existing ओपर जो टाइल एडिसिव आता है या stone एडिसिव आता है उससे उसके उपर आप मारबल लगा लें या टाइल लगा लें यह जो process है यह बहुत ही tedious सा time consuming और जो जिस जगे पे भी यह flooring change होती है या install होती है वहाँ बहुत सारा disturbance होता है वहाँ पे कोई काम नहीं किया जा सकी जबकि अगर आप SPC flooring लगाते हैं तो existing floor को renovate करना बिलकुल आसान है आराम से उसी जो वर्तमान में जो flooring है उसको बिलकु disturb किये बगर उसके ओपर हम SPC flooring लगा सकते हैं वो वाला option भी है हमारे पास कि हम existing floor के ओपर tile adhesive से नहीं flooring लगा लें लेकिन अब मज़ेदार बात यह है कि एक बार आपने existing floor के ओपर tile adhesive से flooring लगा ली अब आप सोच रहें कि दुबारा से एक बार और और change करा है तो फिर आप वो जो यह वाला जो idea है कि बारा से उस लोग पर आप tile adhesive से flooring नहीं लगा पाएंगे वो सही नहीं रहेगा तो उस case में क्या होगा कि आपको अभी existing floor जो दिख रही है वो और उससे पहले वाली floor पूरी निकाननी पड़ेगी फिर दुबारा से आपको flooring करानी पड़ेगी उ market में क्याने वाले समय में बहुत सुन्दर सुन्दर exclusive designs इसमें आने वाली है और आपके पास नहीं designs आ गई या आपका taste change हो गया है नए जो आपी जो बच्चे बड़े हो गए उनको आप कुछ नया look चाहिए तो आप जो existing SPC flooring है उसको बिलकुल आराम से उतार के हटा के प्रेमाइसे से जहां पर आप जो में स्पेस है उसमें आप नए तरीके की नए प्रिंट की नए डिजाइन की SPC flooring लगा सकते हैं कोई दूसरी flooring भी soft flooring लगा सकते हैं अब हमारे पास दूसरा option है flooring को renovation के समय यूज करने का वह हम laminate wooden flooring लगा सकते हैं विनायल flooring लगा सकते हैं या carpet भी लगा सकते हैं अब इसको SPC से compare करते हैं मैं यहाँ जब SPC से compare कर रहा हूं तो ऐसा मत मान लीजिए कि कोई दूसरा product खराब है या SPC flooring ज़्यादा बहतर है बट एक comparative बता रहा हूं ताकि हमको समझने में थोड़ी आसानी हो और decision लेने में अब suppose मान लीजिए अपने laminate wooden flooring लगाई तो laminate wooden flooring के साथ जो advantage है लगा लो हटा लो यह वाला advantage है लेकिन laminate wooden flooring के साथ जो challenge है कि वो पानी से खराब हो सकती है उसमें दीमक लग सकती है यह वाली जो challenge है यह SPC flooring overcome करती है क्योंकि SPC flooring में न तो दीमक लगेगी और नहीं यह flooring पानी से खराब होगी और जो life वाली बात है कि जो laminate wooden flooring या engineered wood लगाते हैं वो मान लीजे 25 से 30 साल चलती है तो यह product भी लगब 25 से 30 साल चलेगा या उससे भी ज़्यादा चल सकता है एक estimated जो life होती है किसी भी product की उसकी बात करें अब दूसरा option आगया हमारे पास vinyl flooring क तो vinyl flooring में क्या challenge होती है कि अगर आप roll format की vinyl flooring लगते है जो पूरा roll लगता है तो उसकी joint कभी कभार अजीब सी जगह पे आ जाती है और जगह पे जो बहुत खराब भी अब आपने vinyl flooring की tiles या planks लगाए तो उसमे multiple joints होते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं आराम से लग जा दिखने में से प्लास्टिक जैसा लगेगा दूसरा expansion contraction की वज़े से जो joints है वो कभी कभार shrink हो जाते हैं वहाँ पे gap create हो जाता ये भी एक challenge है और vinyl flooring की थोड़ी सी aging जिसे जिसे पुरानी होती जाएगी वो age थोड़ी जल्दी होती है जिसे पुराना look जल्दी आ जाता है अब बात करते हैं कार्पेट से सपोज मान लीजिए आपने कार्पेट flooring लगाई तो कार्पेट को एक तो maintain करना बड़ा मुस्किल है उसमें कोई भी चीज गिर गई तो उसके spot या दाग धब्बे लग सकते हैं चाय गिर गई सबजी गिर गई कोई भी चीज गिर गई तो जो wall to wall कार्पेट हैं उनकी बात कर रहा हूं और कार्पेट जो है एक बार आपने लगाया wall to wall कार्पेट उसकी जो उमर है वो SPC flooring के comparison में कम है वो थोड़ी पुरानी जल्दी दिखने लग जाएगी जबकि SPC flooring को साफ करना साफ सफाई करना बिलकुल आसान है इस पे कोई भी चीज गिर गए तो उसके दाग दबे लगने के चांसे बिलकुल ना के बराबर है और भारत वर्स जो है ये धूल मिट्टी वाला देश है यहां पर धूल मिट्टी काफी होती है करीब परे भारत वर्स में ये समश्या है तो जो हमारे घर की जो home owner होती है जो ये महालक् तो आपके पाओं में कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ ऐसे feel होगा तो पोचा लगाने से वो वाली समस्या दूर हो जाती है और घर थोड़ा साफ सुतरा भी रहता है तो आप SPC flooring में आराम से पोचा भी लगा सकते हैं नहीं भी लगाएं तो भी चल सकता है कभी-कबाद इसकी एक बहुत ही प्यारी बात मुझे जो लगी इन्होंने एक punchline बोली है कि get new floor within 8 hours आठ घंटे के अंदर अंदर आप अपने आपे नई flooring लगाएं जैसे आपने डिसाइड किया कि मुझे flooring चेंज करनी है इनकी इस company representative को जिसनका number में नीचे description में दे दूँगा इनका contact details उनको आप phone करते हैं कि अपने representative को आपके पास भेजेंगे आपने color देखा पसंद किया और जब आपने इनको order दिया उसके बाद आपकी जो flooring है within 8 hours change हो जाएगी मैया look बिलकुल और आप immediately उसको आप use कर सकते हैं दूसरा advantage क्या है कि जब आप stone की flooring लगाते है पत्थर की flooring है SPC flooring अगर आप मनाते हैं तो इनका जो representative आएगा पहले आपकी area का measurement लेगा आपको estimate बताएगा और उतनी ही flooring आपके आपके आपे आएगी जितनी आपके आपके लगाने के लिए जरूरत इसमें wastage आप समझ दिजे करीब करीब नहीं के बराबर होता है ये बहुत कमरे की photo upload करके इसमें देख सकते हैं कि इनकी flooring कैसी दिखेगी website का link वैसे मैं screen पे भी दे दूँगा लेकिन ये देख लिए zamart.com slash in slash virtual dash design dash tool इसके राम से और अगर suppose मान लीजिए आपके पास अपने कमरे की photo नहीं है भी फिलाल तो इनकी जो library है उसमें भी काफी सारी options दिय living room है और बाकी का जो है वो अभी download हो रहा है तो यहां से आप photo upload कर सकते हैं इस जगह से और ये अगर आप photo नहीं है तो ये फाइल थोड़ी जो ना pictures काफी heavy है तो थोड़ा load होने में time लग सकता है अभी load हो रही है तो इसमें आप देख लीजिए lobby, living room, conference room या जैसे दुबा room और भी बहुत सारे pictures हैं जिसको देख करके आप idea लगा सकते हैं कि ये overall कैसी दिखी जब आप इसको download करेंगे अपने घर पे तो ये आराम से अगर आपकी थोड़ी broadband की speed होकर proper है तो हो जाएगी ये तो थोड़ा time ले सकती है बस तो आपके घर में जब भी आप flooring लगाने के बारे में विचार करें तो आप इनसे बात कर सकते हैं आप अपना विवेक यूज कीजिएगा और आपको जो भी सवाल हो आप company से directly पूछ सकते हैं मुझसे पूछना चाहें तो नीचे comment में लिग दीजेगा तो मेरे पास जो भ इनके product की और अगर आप इनकी website विजिट करेंगे तो आप देखीगा कि काफी अच्छी wide range of products है तो आप उसमें से आप और भी कहीं पे आप इनसे जोड़ना चाहें तो जोड़ सकते हैं अब suppose मान लीजे कि आप नया मकान बना रहे हैं तो वहाँ पे भी आप SPC flooring एक आपक कर सकते हैं आपके जो नए मकान बने उसमें उसमें क्या है कि आप एक एरिया में अलग color यूज़ कर सकते हैं दूसरे एरिया में दूसरा color यूज़ कर सकते हैं तो वह भी option आपके पास available है और उसमें आप SPC flooring को भी consider कर सकते हैं तो मुझे उम्मीद है ये video आपको अच्छ से भी इस video की किसी को जरूत हो सकती है किसी का मकान बन रहा हो या कोई renovation करने के बारे में सोच रहा हो या आपकी building material industry से भी कोई व्यक्ति हो आपके जान पितान में उनसे भी आप ये video share कर दीजेगा ताकि अगर वो इस company से जूड़ना चाहे व्यापारिक तो भी जूड सकता है बाकी सारी चीजे सब ठीक है सबसे important चीज काम है exercise कीजिए पैदल चलिए धंका खाना खाईए स्वस्त रहिए नमसकार और दुनिया के सबसे प्यारे दो सब जैहिंद और मज़ा आया आपको वीडियो देखने में कि Thailand के जो महराज है उनका नाम Rama 6 था जब ये company start हुई औ आज के जो महराज है Thailand के उनका नाम है Rama 10